अखिलेश वा मायावती के गटबंधन का आसर है कि पीम नरेंदर मोधी दो सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं। इसको लेकर जमीनी स्तर पर तयारी तेज कर दी गई है। बीजेपी जानती है कि दिली की सत्ता पर फिर से कबजा जमाना है तो पीम मोधी का ही चुनाव जीताने में मुख्य भूमिका निभानी होगी। पीम की दो सीटों को लेकर तयारी तेज हो गई है और संग ने भी मोर्चा संभाल लिया। संसदिय चुनाव 2019 में पीम नरेंदर मोधी की सीट सबसे महत्वपून साबित हो सकती है। वर्तमान समय पीम मोधी बनारस सीट से सांसद है। पीम मोधी को चुनाव हराने के लिए अखिलेश यादव व मायातवी की पार्टी ने गटबंधन कर लिया है और इस बात की प्रबल संभावना है कि कॉंग्रेस आप पार्टी व बीजेपी के विरोधी अन्यदल भी इस गटबंधन में शामिल हो सकते हैं। ऐसा होने पर पीम मोधी की मुश्किले बढ़ सकती है।